हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ के हिंदी यूट्यूब चैनल पे। और यहां पर एक बिग न्यूज अपडेट निकलकर सामने आ रही है, जहां आप देख पाएंगे कि pakistan के ऊपर जो है air strike करी है। किस देश ने करी है तो आप पीछे देख पाएंगे, ये अल जजीरा की न्यूज है जहां पर बताया गया है कि iran ने जो है वो air strike करी है बेसिकली pakistan के ऊपर। और ये जो air strike है वो बेसिकली किसके अगेंस्ट करी गई है, तो ये air strike pakistan के अंदर एक terror group है, बलूचिस्तान का ये ग्रुप है, नाम है इसका jaish al-adl. इस ग्रुप के अगेंस्ट जो है वो iran ने air strike करी। अब वो देश जो वास्तविकता में स्वयं प्रसिद्ध है आतंकवादी संगठनों को समर्थन देने के लिए, अगर मैं नाम से आपको बताऊं तो कुछ दिनों पहले ही आपने देखा होगा जहां पर हमास हो, हिजबुल्लाह हो या फिर हूती विद्रोही हो, ऐसे बहुत सारे terror group को स्वयं iran ने जो है वो समर्थन दिया। आज एक terror group के अगेंस्ट iran ने भी air strike करी। यहां आप देख पाएंगे ये iran का जो है वो मैप है, इसके पीछे आप देख पाएंगे pakistan वाला एरिया है और ये जो प्लेस है इस प्लेस का नाम है सस्तान एंड बलूचिस्तान। ये जो प्लेस है ये प्लेस बेसिकली iran के लिए काफी क्रूशियल है। क्यों क्रूशियल है तो आइए इसे एक मैप से समझने का प्रयास करते हैं। बेसिकली जो iran है, ये जो देश है ये एक शिया प्रमुख देश है। I think आप सभी अवेयर होंगे इस बात से कि इस्लाम में जो है वो दो सेक्शंस हैं, एक शिया है और एक सुन्नी है। तो जो शिया समुदाय बहुल क्षेत्र है बेसिकली iran, और इसका जो सस्तान एंड बलूचिस्तान वाला एरिया है ये सुन्नी बहुल क्षेत्र है। और इसी के अगेंस्ट अगर हम बात करें तो आप यहां देख पाएंगे ये जो है ये है pakistan. आप कह सकते हैं ब्रॉडर सेंस में कि एक लोकतांत्रिक देश है, कहने को लोकतांत्रिक देश है, परंतु यहां पर आप देखेंगे तो जो सुन्नी प्रधान समुदाय है वो आपको मेनली यहां दिखाई देगा। अब ये जो सुन्नी प्रधान एरिया है इसी में pakistan का सबसे बड़ा एरिया आता है which is Balochistan. Balochistan भी बाय डिफॉल्ट सुन्नी क्षेत्र है, पर यहां पर जो ग्रुप्स हैं, यहां पर जो बलूच लोग हैं, उनका कहना है कि pakistan से जो है वो सेपरेट एक नेशन का एस्टेब्लिशमेंट करना चाहते हैं, और इसी से निकला हुआ एक ग्रुप है jaish al-adl. अब याद रखिए कि ये सुन्नी समुदाय है और ये जो है वो iran के अंदर जो सस्तान एवं बलूचिस्तान नाम का एक प्रोविंस है, एक प्रांत है, वो भी शिया प्रमुख एरिया है, वो भी शिया प्रमुख सुन्नी प्रमुख एरिया है। और ये बलूचिस्तान इस वाले बलूचिस्तान के समर्थन में जो है वो कई बार बमबार्डिंग कर चुका है iran के इस क्षेत्र में। अब उसी के रिटेलिएशन के फॉर्म में, अर्थात एक शिया प्रमुख देश के अंदर सुन्नी जो समुदाय है, जो अल्पसंख्यक है, उसके समर्थन में pakistan के एक terror group के द्वारा यहां पर बमबार्डिंग करी गई। 2012 से, अभी हम चर्चा करेंगे, 2012 से लगातार यहां पर जो है वो गतिविधियां दिखाई गई इस समुदाय के द्वारा, इस terror group के द्वारा, और इस कारण जो है उसका रिटेलिएशन अभी आपको देखने को मिलेगा बेसिकली एक air strike के रूप में जो iran के द्वारा आज ट्रिगर करी गई है। ठीक है, चलिए अब यहां चर्चा करते हैं इस terror group के बारे में जिसका नाम है jaish al-adl.
देखिए, अगर हम बात करें तो इसका एस्टेब्लिशमेंट फॉर्मली इस नाम के साथ जो है वो 2012 में हुआ है और 2012 के पूर्व जो है ये अलकायदा का ही एफिलिएटेड, अर्थात अलकायदा से ही जुड़ा हुआ, अलकायदा से ही जो है वो अफेक्टेड आप कह सकते हैं और you can say funded group रहा। और इसका नाम उस समय जो है अर्थात 2012 से पहले जो है इसका नाम था जिंदुल्लाह। अब ये जो ग्रुप है आप पाएंगे कि 2012 के पश्चात नए नाम के साथ जो है प्रस्तुत होता है और ये ग्रुप बेसिकली काम करता है एक तो बलूचिस्तान के बिहाफ में और वो हिस्सा iran का जहां पर जो सिया समुदाय है वो अल्पसंख्यक है, उसके लिए जो है वो लगातार उनके बिहाफ में जो है लगातार अटैक करता रहा 2013 से, अर्थात 12 में एस्टेब्लिशमेंट हुआ और 13 से कंटिन्यू 2023 तक बहुत सारे हमले जो है वो इस terror group के द्वारा करे गए। यहां मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा, अभी से कुछ समय पहले की एक घटना है 2023 में जो स्थान मैंने आपको बताया सिस्तान एंड बलूचिस्तान जो iran के एरिया में आता है, वहां के एक पुलिस स्टेशन पे भी जो है इनके द्वारा अटैक करा गया था। अब ये जो कॉन्फ्लिक्ट आप देख रहे हैं अर्थात pakistan के अंदर जो बलूच विद्रोही हैं उन्हीं का एक जो है वो terror group है। उस terror group के द्वारा iran के अंदर जो है वो अल्पसंख्यक क्षेत्र में iran के अगेंस्ट air strike और बहुत बार जो है हमले करना और उसका रिटेलिएशन आना, इन सब का एक जियोपॉलिटिकल एंगल है। क्या है वो जियोपॉलिटिकल एंगल, तो ध्यान से समझिएगा। अगर मैं आपसे कहूं तो यह है iran. iran जैसा हमने देखा शिया बहुल क्षेत्र, इसी प्रकार से pakistan, pakistan सुन्नी बहुल, और इसी तरीके से बीच में इस एंगल में जंप लेता है basically Saudi Arabia. Saudi Arabia को हम सभी जानते हैं कि सऊदी अरेबिया के जो रिलेशंस हैं ये बहुत अच्छे कभी नहीं रहे बेसिकली किसके साथ, बेसिकली iran के साथ। यानी कि Saudi Arabia is anti of Iran और Saudi Arabia is pro for Pakistan. ये pakistan के लिए हमेशा जो है वो प्रो रहा। कई बार ये एक इस तरीके से यूज करा जाता है, इस तरीके से एक मजाक के फॉर्म में करा जाता है कि pakistan का पॉलिटिकल पेरेंट रहा बहुत समय तक कौन, सऊदी अरेबिया। अब यहां समझिएगा, जो iran है शिया प्रमुख, सऊदी अरेबिया सुन्नी प्रधान और pakistan सुन्नी बहुल क्षेत्र जो कि फंडेड है, जो कि आप कह सकते हैं सपोर्टेड है बाय सऊदी अरेबिया। अब यहां के terror groups को खासकर अगर हम कहें तो यहां के जो terror groups हैं, इन terror groups को काफी लंबे समय तक जो है वो pakistan के द्वारा समर्थन और सऊदी अरेबिया के द्वारा समर्थन दिया गया। और आज के समय आप देख पाएंगे कि ये terror group जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके हैं। अब ये जो पूरी कंडीशन क्रिएट हुई है, ये जो पूरी समस्या क्रिएट हुई है, इसमें कहीं ना कहीं pakistan के द्वारा जो एक्सप्लॉइटेशन करा गया इस क्षेत्र में, उसके कारण एक terror group का जन्म होना, फिर टेररिज्म का एंड ऑफ the day जो जॉइंट पेरेंट रहा, अर्थात प्रमुख रूप से इसकी जो जड़ें रहीं वो कहीं ना कहीं pakistan से हमेशा जुड़ी रहीं। और यही एक कारण है कि अगर आग दूसरे के घर में लगाई जाए तो कहीं ना कहीं जो है वो पड़ोस की आग फैलकर अपने घर तक तो पहुंचती ही है। कुछ यही हाल है pakistan का, जहां आप पाएंगे कि सऊदी अरेबिया से कभी फंडेड हो कभी नॉन फंडेड हो, हम सभी को बेहतर तरीके से पता है कि आज के समय जो बलूचिस्तान के अंदर विद्रोही ग्रुप हैं, ये विद्रोही ग्रुप को प्रेरणा अर्थात इंस्पिरेशन अर्थात मोटिवेशन कहीं ना कहीं pakistan के द्वारा करे गए कार्यों से ही मिला है। तो ये एक terror group, इसकी पूरी एक घटना और इस पूरी घटना का हमारे साथ क्या कनेक्शन अर्थात भारत के क्या स्टैंड्स होंगे, ये अभी देखना बाकी है। लेकिन मैं स्पष्ट कर दूं, याद रखिए कि मिडिल ईस्ट में होने वाला एक भी चेंज वर्ल्ड इकोनॉमी को जो है इफेक्ट करता है, ये वर्ल्ड इकोनॉमी पर बड़ा इंपैक्ट लाता है। याद रखिएगा कि समय के साथ जो चेंजेस आप देखेंगे मिडिल ईस्ट में, उसके कहीं ना कहीं आपको कॉन्सिक्वेंसेस जो है वो भारत में भी देखने को मिलेंगे। साथ ही ये भी याद रखिएगा कि भारत के लिए एक बड़ी समस्या हमेशा से रहा है मिडिल ईस्ट का अनस्टेबल होना और हमारा ऑयल के लिए इन क्षेत्रों पर डिपेंडेंसी। अब यहां पर आपके लिए एक और इंपॉर्टेंट अपडेट है, याद रखिए अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आपके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। जो StudyIQ है इसके P2I बैचेस अर्थात प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैचेस ये स्टार्ट हो चुके हैं। और ये जो बैचेस हैं, ये बैचेस बेसिकली जो है ये बैच नंबर न्यू ईयर के बाद ये बैच नंबर जो है वो सेकंड है। इसमें जो एडमिशन जो क्लासेस हैं वो 27 तारीख से स्टार्ट हो जाएंगी और ये जो क्लासेस हैं ये क्लासेस UPSC को रिलेटेड होंगी। और याद रखिए कि specifically for Hindi medium, exclusively for Hindi medium ये बैचेस हैं। अगर आप इसको प्रिवेल करना चाहते हैं तो आप इसे जो है वो दिए हुए इस कॉस्ट पर प्रिवेल कर सकते हैं by only applying A K life code. आप इस कोड का यूज करेंगे तभी आपको ये कॉस्ट देखने को मिलेगा। साथ ही अगर आप 2025 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तब के केस में ये P2I बैचेस जो है वो एक्टिव है आपके लिए। बट अगर आप 2024 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो SIP अर्थात सक्सेस इन प्रीलिम्स प्रोग्राम ये एक क्रैश कोर्स की तरह है जो आपको 2024 के लिए एग्जाम के लिए रेडी बनाएगा। इसमें टेस्ट भी इंक्लूडेड है, इसमें वो सारी इसेंशियल रिक्वायरमेंट्स जो आपको UPSC का प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन क्वालिफाई करने के लिए जरूरी हैं वो सारी प्रोवाइड करी जाएंगी StudyIQ के द्वारा। मैं आपको एक और जानकारी दे दूं, याद रखिए इस P2I बैचेस में जो SIP अभी मैंने आपसे डिस्कस करा वो इंक्लूडेड है फॉर 2025। इसके साथ ही इसमें MRP प्रोग्राम अर्थात P2I में MRP program, mains residential program included है। साथ ही इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम जिसमें आपको इंटरव्यू के लिए वो सारी इंफॉर्मेशन, वो सारी प्रैक्टिसेस, वो सारी एक्सरसाइजेस जो रिक्वायर्ड होंगी shall be provided by StudyIQ। अगर आपका प्री क्वालिफाई होता है तो मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम में StudyIQ आपको अपने खर्चे पर दिल्ली बुलाकर बाकी की सारी तैयारियां कराएगा। वन टू वन मेंटरशिप है और साथ ही आपको टेस्ट सीरीज से लेकर सारा स्टडी मटेरियल क्रक्स के फॉर्म में StudyIQ जो है वो प्रोवाइड कराएगा। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव रहा होगा, ये जानकारी आपके लिए महत्वपूर्ण रही होगी। मिलते हैं इसी प्रकार के एक नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day, thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.